नमस्कार मित्र, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो कन्या राशि वालों, जो होता है अच्छे के लिए ही होता है। अर्थात मित्रों, अगले तीन दिनों में कुछ ऐसी घटनाएं घटने वाली है जो आपके लिए बहुत ही बेहतरीन साबित होगी। तो मित्रों, किसी के भी सामने मुंह मत खोलना और चुपचाप यह वीडियो कोने में बैठकर देखना। मित्रों, अगर बात करें ग्रह सितारों की तो अगले तीन दिनों में सूर्य जो है वह धनु राशि में विराजमान रहेगा, तो वहीं दूसरी ओर चंद्रमा जो है वह मीन राशि में संचार करेगा। तो ऐसे में समस्त ग्रहों की चाल का कन्या राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा मित्रों, व्यापार की दृष्टि से, नौकरी की दृष्टि से, पारिवारिक जीवन यापन के लिए, प्रेम संबंधों के लिए, साथ ही मित्रों विद्यार्थियों के साथ बेरोजगारों के लिए क्या समाचार है, क्या सावधानियां हैं, क्या खुशखबरियां हैं, समस्त जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। आप सभी से विनम्र अनुरोध करते हैं कि इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा मित्रों, क्योंकि वीडियो के बीच में जहां बहुत कुछ खास सावधानियां हम आपको देने वाले हैं, तो वहीं वीडियो के अंत में कुछ उपाय भी हम आपके लिए लेकर आए हैं, जिन्हें आजमाने में ना ही आपको कोई धन लगाना है, ना ही कोई पूंजी लगानी है। मित्रों, इन उपायों को आजमाकर आप अपने अंधकार रूपी जीवन में एक उजियाला भर सकते हैं। तो सबसे पहले तो जो भी भक्त अपनी माँ से प्यार करते हैं, इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में केवल माता रानी के सच्चे भक्त ही प्रेम से जय माता दी लिखिएगा। तो चलिए मित्रों, आपका कीमती वक्त गवाए बिना बढ़ते हैं अगले तीन दिनों के आपके महत्वपूर्ण राशिफल की ओर। मित्रों, एक एक बात को बड़ी गौर से सुनिएगा। तो यह जो समय है चुनौतीपूर्ण रहने वाला है और कोई भी निर्णय लेते समय किसी अनुभवी से विचार विमर्श करना आपके लिए उचित रहेगा। साथ ही मित्रों, स्त्री वर्ग जो है वह हर क्षेत्र में व्यवस्था बनाकर रखने में सक्षम रहेगी एवं स्वयं के विकास के लिए भी व्यवहार में थोड़ा स्वार्थीपन लाना भी बहुत जरूरी होगा। साथ ही में मित्रों, कुछ समय से आपके जीवन में चल रही किसी परेशानी में अभी भी राहत मिलने की उम्मीद नहीं है, तो इस समय किसी भी अपरिचित व्यक्ति पर भरोसा बिल्कुल ना करें, क्योंकि बिना सोचे समझे किया गया भरोसा आपके लिए तकलीफदायक रहेगा और आप बड़ी मुसीबत में भी पड़ सकते हैं। तो कानूनी मामलों में किसी अनुभवी व्यक्ति की सलाह अवश्य लें, लेकिन सलाह लेने से पहले अपने आप पर विश्वास रखें। रुकी हुई पेमेंट आदि मिल जाने से आर्थिक स्थिति तो बेहतर हो जाएगी और व्यवसाय की गतिविधियां घर से ही सुचारू रूप से चलती रहेगी। साथ ही मित्रों, आपको इंटरनेट के माध्यम से उचित ऑर्डर भी मिलने की संभावना है और ऑफिस संबंधित कार्यों की वजह से किसी सहयोगी के साथ वाद विवाद में बिल्कुल ना पड़े।
इसी के साथ मित्रों, अपना रेगुलर मेडिकल चेकअप करवाते रहें और ध्यान रखें कि कोई पुराना रोग पुनः उठ सकता है। अर्थात मित्रों, कोई ऐसी बीमारी जो आपको लंबे समय से थी वह फिर से एक बार उजागर हो सकती है। अपने कार्य करने की प्रणाली में वक्त के अनुसार नवीनता लाना बहुत जरूरी है और ध्यान रखिएगा कि घर के रखरखाव अथवा सुधार संबंधित कार्य को अभी स्थगित कर रखने में ही भलाई है, क्योंकि राजनीतिक संबंध तथा जनसंपर्क का दायरा आपका बढ़ेगा तो आपको इस पर ध्यान देना है और युवाओं को अपने करियर से संबंधित कुछ सकारात्मक परिणाम भी मिल सकती हैं। घर के वरिष्ठ सदस्यों के मान सम्मान और प्यादा ज्यादा का ध्यान रखना बहुत जरूरी है। मित्रों, प्रेतक संपत्ति से संबंधित वाद विवाद मिटने लगेंगे तो विवादों को ज्यादा तुलना ना दे, क्योंकि इसकी वजह से आपसी संबंधों में भी खटास आ सकती है। इसी के साथ मीडिया तथा ऑनलाइन गतिविधियों के बारे में अधिक से अधिक जानकारी आपको हासिल करने का प्रयास करना है और इस समय व्यवसाय में वर्तमान कार्यों पर ही ध्यान देना आपके लिए उचित रहेगा मित्रों, क्योंकि इस समय नया कार्य करने जैसी योजना बनाने के लिए स्थिति जो है बिल्कुल अनुकूल नहीं है। और मित्रों, ध्यान रखिएगा कि ऑफिस में माहौल जो है वह अनुकूल बना रहेगा। पति पत्नी के बीच उचित सामंजस्य रहेगा और प्रेम संबंध में भी सुखद और मर्यादित व्यतीत रहेंगी। और वर्तमान मौसम की वजह से आपका स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है, जिसका असर आपकी कार्य क्षमता पर भी पड़ेगा, तो इस बात का जरूर ध्यान दें। अपनी सेहत के प्रति बिल्कुल लापरवाही ना बरते मित्रों, और व्यक्तिगत तथा रुचिपूर्ण कार्यों में भी उचित समय व्यतीत होगा और आप मानसिक रूप से भी सुकून महसूस करेंगे और कोई रुका हुआ कार्य भी पूरा हो सकता है। इसी के साथ मित्रों, आपकी योजनाबद्ध तथा डिसिप्लिन तरीके से कार्य करने की प्रणाली आपको पूरी सफलता देगी। बेवजह ईगो और गुस्से जैसी आदतें आपके बनते कार्यों में बाधाएं डाल सकती है एवं रुपये पैसे के मामले में किसी पर भी आंख मूंद कर विश्वास ना करें, क्योंकि यह समय जो है शांतिपूर्ण तरीके से व्यतीत करने का है और व्यर्थ की बातों में उलझकर अपने समय की बर्बादी बिल्कुल ना करें। इस समय मीडिया और ऑनलाइन एडवर्टाइजमेंट पर ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत है। समय के साथ आपको अपने बिजनेस में, व्यापार में भी कुछ परिवर्तन करने की आवश्यकता है और बेवजह ईगो और गुस्से जैसी आदतें आपके बनते कार्यों में बाधाएं डाल सकती है। तो वही मित्रों, इस समय आपको पति पत्नी के बीच के अहम का असर पारिवारिक सुख शांति पर भी पड़ेगा। अपने अंदर परिपक्वता लाएं और शांतिपूर्ण तरीके से समस्याओं को सुलझाने का प्रयास करें। इसी के साथ मित्रों, परिस्थितियां कुछ प्रतिकूल ही रहेगी। बहुत ही सावधानी पूर्वक कार्य करने की जरूरत है, क्योंकि अपनी व्यक्तिगत बातों को किसी के भी समक्ष जाहिर ना करें, वरन आपका ही नुकसान होगा।
अगर आपने अपनी व्यक्तिगत बातें किसी के भी समक्ष जाहिर करी तो। स्वभाव में गुस्सा व चिड़चिड़ापन इन दोनों को बिल्कुल ना आने दें। इस समय वर्तमान बिजनेस पर ही आपको ध्यान देने की जरूरत है और पारिवारिक व्यवस्था की वजह से कार्यस्थल पर अधिक समय नहीं दे पाएंगे, परंतु अधिकतर कार्य जो है घर से ही फोन के माध्यम से संपन्न हो जाएंगे और नौकरी पेशा लोगों के लिए आए हुए ट्रांसफर के आर्डर जो है रद्द हो सकते हैं। अर्थात मित्रों, जीवन साथी का तालमेल जो है उचित बना रहेगा एवं आपको मित्रों परिवार में भी खुशी भरा माहौल बनाकर रखना होगा। साथ ही किसी विशेष कार्य के प्रति आपकी लग्न और मेहनत सार्थक रहेगी। अर्थात साथ ही आपकी विचार शैली और दिनचर्या में भी सकारात्मक परिवर्तन आएगा, जिससे समाज में आपके योगदान व काम की प्रशंसा होगी। इसी के साथ मित्रों, व्यर्थ के वाद विवाद में उलझने की बजाय अपने ही कार्यों में व्यस्त रहें, अपने ही कार्यों में व्यस्त रहें और अपने ऊपर ध्यान दें। लोगों की बातों पर आपको बिल्कुल ध्यान नहीं देना है, वरना इसका नकारात्मक असर आपके मान सम्मान पर भी पड़ सकता है। और रुपये पैसे के मामले में आपको विशेष ध्यान रखना है, किसी पर भी भरोसा नहीं करना है, क्योंकि मित्रों आज के समय में अगर आपने बिना सोचे समझे किसी पर भरोसा कर लिया तो यह भरोसा आपके लिए बहुत तकलीफदायक साबित होगा। आपको अपने प्रयासों के सकारात्मक परिणाम मिलने वाले हैं और धार्मिक कार्यों के प्रति भी आपका रुझान बढ़ेगा। संतान से संबंधित शुभ सूचना मिलने से मन को सुकून तो मिलेगा ही और मित्रों से मेल मुलाकात के भी अवसर बनेंगे और जल्दी सफलता पाने के चक्कर में कुछ नकारात्मक गतिविधियों की ओर आकर्षित होना बिल्कुल उचित नहीं है। मित्रों ध्यान रखिएगा कि मेहनत की कमा कर खाइएगा, क्योंकि मेहनत की कमा कर खाने में जो सुकून है वह सुकून नकारात्मक गतिविधियों में बिल्कुल नहीं है। युवाएं जो हैं, युवाओं को भी इस समय किसी अनुभवी के साथ परामर्श लेने की भी बहुत जरूरी है। अपने अंदर अहम की भावनाओं को बिल्कुल ना आने दें मित्रों, क्योंकि यह समय धैर्य और संयम का है। पैसे का लेन देन ध्यानपूर्वक करें, साथ ही प्रत्येक कार्य सावधानी से करने की जरूरत है। प्रॉपर्टी संबंधित कार्य में कोई नुकसान होने की भी आशंका लग रही है। मशीनरी संबंधित व्यवसाय में कुछ नए अनुबंध मिल सकते हैं और नौकरी में आपके उचित कार्य की वजह से अधिकारी वर्ग आपसे प्रसन्न रहेंगे। तो वहीं अपने संपर्क सूत्रों द्वारा महत्वपूर्ण जानकारियां मिलेगी। कुछ ऐसी जानकारी मिलेगी जो कि भविष्य में आपके लिए फायदेमंद साबित होगी और किसी निकट संबंधित के साथ चल रहे विवाद दूर होंगे और आपसी संबंधों में पुनः मधुरता आएगी। कुछ समय आध्यात्मिक गतिविधियों में भी अवश्य लगाएं मित्रों। कुछ लोग आपकी पीठ पीछे आपकी आलोचना कर सकते हैं, परंतु इन व्यर्थ की बातों पर ध्यान न देकर अपने कार्यों के प्रति एकाग्रचित रहें। तो मित्रों वीडियो की समाप्ति जो है वह यहीं पर होती है। अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो मित्रों हमारी इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में गुरु जी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए 3 बार श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखिएगा। तो साथ ही मित्रों आपको कुछ ऐसे उपाय भी अब बताते हैं जिन्हें आजमाने कर आप अपनी किस्मत चमका सकते हैं। तो मित्रों यदि आपके कोई काम बहुत लंबे समय से अटके हुए हैं, अर्थात आगे नहीं बढ़ रहे हैं, तो आप एक काम कीजिएगा कि अपने घर से एक लोटा जल का लेकर भोलेनाथ की शिवलिंग पर चढ़ा दीजिएगा और उनसे कहिएगा कि हमारे व्यापार में विस्तार वृद्धि करें। तो ऐसा करने से आपके जो भी रुके हुए काम हैं वह सफलता से पूर्ण होते जाएंगे। इसी के साथ अगर मित्रों आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो स्क्रीन पर जो लाल बटन दिखाई दे रहा है उसे दबा दीजिएगा व पास में वह घंटी भी दबाकर हमारे यूट्यूब चैनल से आप सभी मित्रों अभी जुड़ जाइएगा, क्योंकि हमारे इस यूट्यूब चैनल पर आपको दैनिक राशिफल एवं रोजाना ज्ञानवर्धक वीडियो की प्राप्ति जो है वह होती रहेगी।